तद मले, खुदही साइंस में ये बात हम पता लगा रहा है, अब महराज दो बरस हो गया, जरासी बात इनकी समझ में, खुदही समझने की कोशिश करें, कितने गणिस लगा रहे हैं, कितने प्रयोग करें हैं, तो एक दिन इनके किसी हिसाईशी ने कहा, कि भले मानुस इस बात का तो बहुत पहले, आज से 25-25 बरस पहले पता लग चुका है, और ये बात अच्छी तरह प्रोफेसर लोग पढ़ाते हैं अपने ख्लास में, तो उनके पास समझ को नहीं ने से, उसमें का वा, हम उनके को समझेंगे, जेसे पहले प्रोफेसर ने जेस पहले जानिक ने लगाया, वेंसे हम उसका पता लगाएंगे, तो तब तुम को 25-25 बरस पहले लगेगे, जबी उसके पता लगाये हुए, जाने हुए, पतार्स से तुम थोड़ी मद लोगे, तो जो बात तुम दो घंटे से भीतर समझ सकते हो, उसका पता लगाने में, और जबी बड़े लोगों ने, बुजर्गों ने इस वात का अज़े का अनुस अंभान किया है, उनके बताए हुए राच्टे कर चलोगे, तो बन तो जर्म मालुम पर जाएगे, तो एक अहंकार होता है, मनुश्यकों, और उस अहंकार के कारण वो किसी के सामने सिर्व इसमें भी बड़ा मज़ा आता है, जो कि हम को यही चालीस बरत हो गया, साध्यों के चक्कर में परे हो गया, बहतों के चक्कर में परे, बहतों के चक्कर में बाला, एक है, चक्कर में परे भी या उस चक्कर में, बाला, बाला, एक है, चक्कर में परे भी या उस चक्कर में हमारे एक सज्जल थे जरग्जात इनकी छोटी से, सज्जल अच्छे थे तो वो कहते थे कि देखो भाई, क्योंकि उचेला अगर बनाए तो जाके हमारे सर्पाद स्रीजी महराज और दूसरे लोग कहते थे कि उचेला बनाने का कोई अधिकार नहीं है को बनाते हो, तो वो बनाते हो, तो हम किसी को चेला बनाते हैं, और नहीं किसी के गुरू बनते हैं, हम तो केल मित्र बनते हैं, हाँ, तो हम किसी को चेला नहीं बनाते हैं, हम किसी को चेला नहीं बनाते हैं, तो तो क्या करते हैं, वोने मित्र बनाते हैं, हम तो एक अच्छा मार्ग बताता है अब महराज मित्र बनके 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 उनके जब हजारों मित्र बन गए अब इन मित्र बनने वाले को ये ख्याल था कि हम इनके सुछे कोने बनते हैं हम इनके मित्र बनते हैं तो हम इनकी बरादरी के हैं अहनकार की तुष्टी ही नहीं यह अहनकार का पोचा लोगा हो मंत्र इन से पीछ पेशे कि किस मंत्र का जब करें इस तो इन से पूछते से और ध्यान कैसे करें यह वो बताते से और इश्वर का स्वरूप क्या है यह बात वे समझाते से बेखा करके ध्यान भी करवाते थे कि एक ध्यान करो और कोते थे कि हम तुम्हारे गुरू ने इस तुम हमारे से लेने अब अराज खोड़े दिनों में यही जो मिस्र बने से न यह सक के सक केले हो गए बने अब तो गड़ी बन गई यह तो वो सुन्हासन पर बैठने लगे अब वो मिस्र जो हो आर्पी भी उतारते है गेजेकार भी बोलते है तो यह जो अपने मन में अहनकार की विशेशता है वो भट जाने सके हैं हम आप से एक स्वाल सकते हैं कि आप गुजर्दों के अनुभाई से खायदा नहीं खाने साहते हैं एक अंजाना अमार्ग है एक अन्मिला साजन है आज तक यह नहीं है यह खोड किसी की पूरी हूँ नहीं है बोड़े कोई वैसा दावा में कर सकता कि सिस्की का कौना कौना मेंने खान लिया मेने देख लिया अनाविकाल तक कही भी उसकी शप्ता महीं मिली इसका अवाख करने अला तरस्की में कोई नहीं है कि इसकी खोड अभी तक पूरी नहीं हुई है उसके बारे में जब कोई कहता है कि वो नहीं है तो केवल वो अपनी अंधुष्ष रद्धा की ही अभी व्यक्ति करता है इसलिए आपके जानना केजिए कि आपका अहंकारही सबसे उचा नहीं है आप ही सृष्टी में सबसे बड़े बुदुनान नहीं है आप बिल्कुल सुर्द रही तो हो आपका भलाई चाहने वाला सुष्टी में कोई नहीं है ऐसा आप अपने के क्यों मनाते है तो अनगाना मार्ग और अनमिला साजल और जिसके बारे में खोड सभी पूरी नहीं हुई इसको ढूनने के लिए आप लिखने है यदि आपको राखता बताने वाला कोई नहीं होगा तो भटक जाएंगे बोले कि भटक जाएंगे तो क्या होगा कि तब इसका मतलब है कि आप इसके जल्दी पाने के लिए उप्सुख नहीं है जल्दी पाने के लिए उप्सुख नहीं है आप दूसरों की बुद्धी से ही नहीं अपनी बुद्धी से हिपने काईज हो गए रहे ये भी एक तद्दती होती है मने बिज्वान की तद्विती होती हम ने हम तो इसको बहुत जाबा जानता है एक घूट को जब मनुछ दस बार दोहरा लेता है दस आदियों से एक घूट बोले आवे तो इसको खुद को ही वो बात कथी नालब करने लगती है और कहते समें ऐसा लगता है कि मैं सक्ष बोल रहा हूँ तो ये मन का ऐसा सुभाव है ये बिज्वी का ऐसा सुभाव है मन इस दूसरे की बिज्वी से ही इतनो ताइज नहीं होता अपनी बिज्वी से भी इतनो ताइज होता है इसलिए इस मार्ग में सलने के लिए कुछ लबिश करती चाहिए इसमार्ग में सलने के लिए अंके तो पूस्ता है कि स्वाम जी आप क्या दोलते हो क्या हम दोलते नहीं है हम जो पुराने छणहर हैं ने पुराने छणहर उनके गाइट है गाइट पकाम करते हैं जेसे कोई लखनौ का इमाम बारा देखने के लिए जाए तो गागता यहां सेता था यहां बैखता था यहां साका था ऐसे वहां बताते हैं बेगम साथ यहां यहां इसे करती है यहां इत्र में लहाते से जिन्मी वे बताते हैं यहां इत्र में लहाते से तो जैसे कुराने छणहरों के गाइट लोग यहां करता है यह सा हम आपको यह जो प्राचीन प्रधती है क्याधमाकी शिर्थि की लक्ष्य प्राची की उसकी ब्याक्षा आपको सुनाते है उसकी ब्याक्षा करते हैं ब्याक्षा तुस जीतने आचार जो होते है वो एक पद्धती की प्रधानता अपने जीवन में रहत करके उसी के अनुसार लोगों को मार्ग बिखाते हैं सब लोग एक तरह से नहीं होते हैं कोई साकार आले होते हैं पाकार में रुची होती हैं किसी की निर्दुन में रुची होती हैं किसी की शास्त्र में सरद्धा होती हैं किसी की नहीं होती हैं ऐसे अलग अलग खाल के लोग होते हैं किसी को जिंदा आदमी से प्रेम होता है, किसी को मरे हुए आदमी से प्रेम होता है, किसी को इस लोग के आदमी से प्रेम होता है हमारे पास अभी में द्रंदादम गया था एक पार्टी आई थी उसने दो सो तीन सो आद्मी आते हैं द्रंदादम जब आते हैं तो एक डालत में आया था हमारे दालत है देखने में कोई 19 वरस का अफारा वरत का उन्मिस वरत का जालक बनता था, लगता था तो वो बताते से कि ये महाकुरुष्टो है, वो देसे तीन सवादियों का घुंड का घुंड वो बताते से कि ये जो है बाल जोगी इन्हों ने कई बार राम कृष्टो को अपनी गोद में खिलाया है, इनके सामने आउसार हुए है ये दप्तात्रे और रिशब्दे और सुप्दे और रईको बामदे और जिन्दी दर्चाती इस आप्समों में इन सगने इनके ब्रहमग्यान सीखा है इसा एक बालक हमारे पास लेके आए आप देशने में तो अठारा उनीत बरत का ही था हमको तो प्रजाम करता था, हमारा तो पहुत ही था कि उसकी अपन को उसको क्या नहीं है हमने कभी उसके कुसल मंगल भी नहीं सुचा थी तुम कौन हो कहां से आयो बाद में मेरे तारीष की उन लोगों के जो मंदली तुम नहीं हो, मंदली वालों के तारीष की क्या तारीष की कि देखोगाई बुरंदा गर्न में तो ये पध़ती है कि छोटे छोटे बच्चों को भईवान बना के बथा देते हैं और ये साख्षाद कृष्ट है, ये साख्षाद राजा राणी जानते हैं कि दसर का महीना संखा है और अमुक बाद का देशा है और उतरने के बाद इसके कोई पूछने अला नहीं है जानते है इस बात को है यौप उन्हें और इसकी जिन्दगी खराब हो रही में लाचने में गाने में ये जब बड़ा होगा तो खाने कलिए इस तो रोटी में मिलेगी ये बात रहिं जानते हैं फिर ही उसको राम खुर्श्प के करके बलगाम रादा रामी बलगाम करते हैं क्योंकि उसके ब्रारा अपने हर्दों में अंभगवान का स्मरर करने चाहते हैं तो गृंदावन की तो ये रिवाज है तो मैंने कहा कि भाई तुम लोगों ने ये बहुत भग्या किया कि एक जालत में महात्मा की बुद्धी की, है न अब ऐसे तुम उनको दपता करे संजो, रिवद्दों संजो, शुत्वं संजो, ये तुमारी सरग्धा है, तुमारी बवद्दी है, ये तुमारा चल्यान करेगी न वो डालक कभी राम कृस्व होगे और न ये डालक कभी बद़ात करे शुब्दों गामदों होगा तो बात कहने दिये हैं यै मनुशु जो हो न वो अपनी मनुबृततियों से ही संचालित होता है और इन मनोगृतियों में बहित करके बासना जिफ मनोगृति होते हैं बासना जिफ एक आजनी ने एक नवगयान को गुरू बनाया हो बाद में लडाई हो गई अब दोने नवगयान और वो दियों में पढ़ता था लड़का और वो सज्जन उससे एक बहुत दो बड़े हो बाद में दोने में वो घंखोर लड़ाई होई तो मेरे साथ पंचायप आई मैंने उस लएके से पूछा कि तुम ने इनको गुरु को बनाया जो गुरिया गागा जी महराज है आनंद माई माँ है हरी गागा जी है अरो पांसे में सवार में हमको भी गिन लेते हमको भी गुरु गिनाते तुम इस छोकरे को तुम ने गुरु क्यों बनाया तो उसने कहा कि मैंने सोचा कि आप लोगों की उमर तो बड़ी बड़ी है आप जल्दी मर जाएगे और ये जयान है कि ये बहुत दिने तक जिंदा रहेगा तो ये अतनी अतनी मनोबृत्जी होती है किसी को कोई सिच्छा नहीं दे सकता और किसी को कोई समझदारी नहीं दे सकता एक कसवती है इस बात की हम लोगों की उप उच्छा को करते हैं कि हम समझते हैं कि इनके मन में इश्वर प्राप्ती के लिए जो लगन चाहिए वो पैदा नहीं होई इश्वर की प्राप्ती के लिए जो जिग्यासा के ये वो नहीं पैदा होई जो नुबच्सा को ही है, यह पियदा नही हुई अगर उनके मन में इस्वर की राक्ति के लिए जाकुन स्थनी नहीं है इनकी आफ में कभी इस्वर के लिए बेगू दुदा से लए आते है इस्प्री के लिए रोते है, उत्र के लिए रोते है, दान के लिए रोते है, इज़त के लिए रोते है, इस्प्र के लिए रोते है, इस्प्र के लिए रोते हैं, जब हम इस बात के समझते हैं, तो तुमारे इसर काहे कि जोर बेंगे, काहे कि जोर बेंगे कि तुम ये करो और जब पहुंचने की इच्छा होती है और जब चलते चलते ठक जाते है तो रास्ते में जो मिल्का उसी से पूचते पी अभी वो जगह कितनी दूर है और उसकी बात पर बिश्वाफ करके आगे बरते है हम सेदा ने जातरा की है बना अब में एक एक बार चार-चार सो मील शेशे सो मील की जातरा की है गंगातिना वे जातरा की है बगरी नाथ सक गया हूँ बना के नायम है गंगुतरी गया हूँ नारायम ब्रंदादन से प्रयाग गया हूँ करनबाद से ब्रंदादन आया हूँ प्रंदा अगल से गुलाली अर गया हूँ मैंने बहुँ आरो मील की पापवेगल जात्रा पी है लेकिन जब जात्रा में सब्यत ठक जाती सी चंटे चंटे और मालूम नहीं होता कि अभी कितनी दूर है कहीं जंगल पर जाता तो जो मिलता उसी से पूछते कि वो जगे वो जगे अभी कितनी दूर है उसका रास्ता कहुंचा है संतोश होता पूछने से जिसके मन में इश्वर की प्राक्ती की इच्छा का उदे होता है वो हंकार के दश बर्ती नहीं होता वो अपनी गुद्धी के बसी कृट नहीं होता इस नहीं होता अपनी गुद्धी से क्यों तब गुद्धी में इश्वर का तो अनुभा है नहीं गुद्धी वही मार्ग बता सकती है जहां पहले से जिस चीज का अनुभा होता है उसके बारे में गुद्धी बता सकती है जो गुद्धी से पीछे बैठा हुआ है गुद्धी जिसको देख नहीं सकती जो गुद्धी को देख रहा है जो गुद्धी से परे का हुआ है किसी ने कहा कि जो गुद्धी से परे है वो भी गुद्धी से जाना जाता है कहा जो गुद्धी से परे है वो ही गुद्धी से जाना जाता है लेकिन जो उससे परे है वो गुद्धी को देख रहा है वो गुद्धी से देखे जाने वाले को देख रहा है ये जो देखने वाला ये जो ध्यानस क्वरू कुबस्तू है तुम बले शंकरा सार्ज का नाम बतलो वेड का नाम मतलो जो तुमको आज कह रहा है कि उनका नाम मतलो उसका नाम तुम लेते रहोगे जो तुम्हें कहेगा कि वेड का नाम मतलो जो कहेगा संक्राचार्ज का नाम मतलो जो तुमको कहेगा गुरू का नाम मतलो जो तुमको कहेगा आशिराम और कुर्ष्रे का नाम मत लो उसका नाम तुम रखने लग जाओगे उसका नाम तुम्हारी अकल में गुश जाएगा उसका नाम ये गुद्धी के सभाव को गुद्धी के सभाव से पर्शित होना पड़ता है इसलिए इसका एक संदिधान है परमार्फ की मार्द में चलने के लिए एक संविधान है जयसे भारती संविधान काणून की पुस्तक है नूkke तो ये पातकालिग तरिष्थितीयों की दृष्टी से है एक साथ शुत पक्ल की दृष्टी से संविधान होता है उतका नाम होता है लिगभ और इसके जो जानकार होते हैं निगब निगब बनी निगबयती जो उस बस्तू के स्वरूप कामिस्टे करवाता है और उसके अनिसार सादन की प्रतिश्टा अमारे जीवन में जो करता है उसका नाम होता है आतार जियों इसमें जो भक्ति है उस भक्ति को गोलता है श्रद्धा चित्पई कागरियंतु संलक्षे समाधा नमयक तस्मृतां चित्पई कागरियंतु संलक्षे लक्ष में जो चित्ती की एक आखरिपा है वह ल可ने जाँ लखना चाहते हो एक आदमी गया स्केशन कर तो एका हाथ में लेक एक खेशी के दीटर डाल लिया स्केशन महस्वर में पूछा कहां ता तुकिश रहे उने जहां कि तुम्हारी मौज हो वहां का तेड़ मैंने ये लख शहील याक्रा तुमको मालुब नहीं है कि तुम कहा पहुचने कहाथे हो तुमको शांती कहिए ये मालुब नहीं तुमको परमामंदी कहिए ये मालुब नहीं तुमको संपूर और दुखों की मुम्रुटी कहिए ये मालुब नहीं बोले चाहे कहीं हो चाहे कहा कहीं कहो जाए तो लक्ष का में रबे करना पड़ता है लक्ष केसा तो लेला ब्यते यब रमतायम उपर यदाहा जो प्रारब्ब से नहीं मिलता है जो इंड्रियों से नहीं मिलता है जो गुनाशी नश्वर नहीं है जो परिष्षिन नहीं है उस लक्ष की प्राब्टी कल लक्षे माने आव तक एक संतों ने जिसको प्राब्ट के आए एक बड़ी उसे प्रवास है का हम पाना तो चाहते हैं उस बस्ती को जिसको तुन्सी में पाया बरंट उस मार्ग से चलना नहीं चाहते हैं जिसको तुन्सी चले हम पाना तो चाहते हैं वो लक्षी है जिसको कबीर में पाया और कबीर जिस मार्ग से चलते हैं उसकर चलना नहीं चाहते हैं हम चाहते हैं कि संक्राचार्जी को जो पदार खग्यान, जो पर्मार खग्यान, जो लक्ष उत्राफ्त हुआ वो हमको मिले, लेकिन संक्राचार्जी के बताये हैं, मार्जी के चलना नहीं चाहते हैं, इसका लक्षे का अरतुआ सकाम लक्षे, हम तक पुरुषों का जो बना किसी संत में दासना पूर्थी के मार्ग से परमास्मा को प्राप्ष किया है आज तब कोई ऐसा संत हुआ है जिसमें दासना पूर्थी के मार्ग से परमार्थ को अपने लक्ष को प्राप्ष किया है हम चाहते हैं वो जो स्वामी राम पूर्थ को मिला पर स्वामिरान पीर्थ का काबन हम क्या को हो वो जो बत्ता प्रे रिशाग दो तुग दो को मिला परंट उसका काबन अरे बाबा लोखित लक्ष उपराप्ती करने के लिए भी यूटन और आइस्टीन को सीखने के लिए भी दूसरे का सहारा लेना पड़ता है और तुम अखन्द अनन्द अपरिश्चिन परिपूरण अधिनासी अद्वय तक्चिबा अनन्द गान प्रत्यक्षई सन्याभिन प्रम तक्ष़ को प्राप्त करने कहते हो और तुम को सहरा लेने के लिए सूचती है उसमें अपने मन लगाना मन को एकागर करना उसमें रुची उत्पन करना अपने मन के दुचीला बनाकर उसमें प्रविष्च करना कि ये समाधान उने रुची नहीं होती तो इसको समाधान बोलता है तो दोसो कहीं कहीं स्क्रोध करना बहित है जो अपने है, बच्चिर है, पड़ा, पत्मी है, पत्मी है, उनसे थोड़ी लडाई करनी चाहिए है तो अब गुस्टा भी करने चाहिए है उनसे पर उनके अनुष्टिकी तो इच्छा अपने मन में नहीं होती है तो जो शान्ती की बात बताता है तो जब परमार्ग के मार्ग में चलते हैं, तो जहां गुस्टा करना चाहिए, वहाँ भी गुस्टा करने के जरूरत नहीं जाता है अच्छा भोग इसी तो शूट है ने खोड़ इसी अपने घर में पर जब करमार्थ के मार्ग में चलते हैं तक केमल जीवन निर्वा के लिए ही बस्तु काउतियोग रहे जाता है कर्ण तो बहुत सारे दृत हैं यग्य करना दृत है हमने देखा बहुत सारे दो गुत्तों करपे लूत हो तो गुतों का ये ठाल होता है कि हम बड़ा भारी संमेमन करेंगे तो इसमे खूब सक्थृं होगा तर उस शक्थंग करने के लिए उस्ता में करने के हैं करें पहर कारी मनोगृति、 दूसरों को सक्थंग मिलेगा हम को तो उस्तां के आयोजन का प्रिन मिलेगा यह होता, क्योंकि वो सेल सक्संग नहीं कर सक्सें, वो सेल सक्संग नहीं कर सक्सें तो यह कर्मों से उपराती, जो बीश कर्म है, उनके जगड़े में भी ज्यादा नहीं पढ़ना और दित्वों से बिताने के लिए करी एक सागल स्क्री मैंने देखिए वी कोड़ें पहले तो इसके अपने हाथ में सागल लगाने की आदिश पर गई थे तो कहीं दाग लगा जाए, कहीं मैल लगा जाए अग मारास दूड़ घंटे दाथ रूम में रह के अपने सरीर में ताबल लगाती थोड़ दुने में इस से भंगली फट गई और सूज गई हाथ की और घंटे दूग ऺंटे में भारा जाए, महीवे दो महीनिक इसके लखना हूक के पागल फाने में रिजा के मरती करा ना परा तो दुख मिटाने का जिनको अग्रह हो जाता है न हमारे जीवन में कोई दुख नहीं आने के जिए और दुख आता है, सूर्ज से दुख आता है, आग से दुख आता है, हला से दुख आता है तुम्ह का आना कैसे रोखोगे तुम्ह का आना नहीं रोख सकते 있다 दुख को सेहने का पूरा अभियाद से होना चेहिए तो इनके मूह से ऐटी ऐटी बात निकलती है उनके से तो इनका मूह पकड़ती को तुम्हो gilt रखोगे तों आपने काम पक़ को रख सकते हो अपने मन पक़ को रख सकते हो दूसरे का मुझ पकल को सपी होना चाहता है नहीं, वो नहीं समझ है तभी सुपी नहीं हो सकेगा इसलिए खोड़ा दुख सेने की आदथ चाहिए और पहले के लोगों ने जो बार्ग निकाला है, जो तरीका निकाला है पर्मार की प्राथी चोई बुझे सम्कों का लगति है उसमें मन की स्थातना करनी चईए एक महातृर्स से मैं ने पूछा युश्वर कைसे मेलके मैंने पूछा हमको भगवान कैसे मिलेगे उने बच कैसी कैसी यह जो तुमारे मन में लालसा है न कैसी मिलेगा यह जो खोग है तुमारे मन में इसको पढ़ाओ कैसी इश्वर कैसी मिलेगा इश्वर कैसी मिलेगा इश्वर कैसी मिलेगा एक घर में इश्वर मिलता है, बेटे में इश्वर मिलता है, पत्नी में इश्वर मिलता है, आपने उर्दा में इश्वर मिलता है, घर के अंदर इश्वर मिलता है, इश्वर के चाने के दिये द्याकुलता तो हो यह? परमसुकतं केवलं ज्ञानमूर्द्यं द्वन्द्वातीतं गगनसद्रशं तत्वमस्यादिलक्ष्यं एकं नित्यं प्रिमलमचलं सर्वधिशाक्षिवूतं भावातीतं त्रिगुनरहितं तत्गुरुंतं नमामि प्रिष्णन सर्णमूर्द्यं